गुड मॉर्निंग क्लास ट्वेल्थ आज हम देखेंगे स्वास्थ्य रक्षा विज्ञान के बारे में, जिसमें संक्रामक रोग क्या होता है, इसकी चर्चा करेंगे। बच्चों, जब एक अस्वस्थ व्यक्ति से रोगाणु किसी स्वस्थ व्यक्ति के शरीर तक पहुंचकर उनमें बीमारी उत्पन्न करते हैं तो हम कहते हैं कि व्यक्ति संक्रामक रोग से ग्रसित हो गया है। ये संक्रामक रोग बैक्टीरिया और वायरस दोनों के माध्यम से होते हैं। कुछ प्रमुख बैक्टीरिया जैसे बैसिलस, कोकस, विब्रियो आदि हैं, जिनका चित्र नीचे दिया गया है और कुछ वायरस के माध्यम से भी संक्रामक रोग फैलते हैं। बच्चों, वायरस ये भी एक सूक्ष्म जीवाणु होता है जो हमें दिखाई नहीं देता है। इससे इसे खांसी, जुकाम ये वायरस रोगाणु से फैल जाता है। आज पूरी दुनिया में जो महामारी है कोविड नाइन्टीन, वो भी वायरस से ही फैली हुई है। इससे बचने के लिए हमको एक रोगी से दूरी बनाकर रखना चाहिए। जैसे कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए कहा जाता है कि मास्क लगाइए, दो गज दूरी बना के रखिए और बार-बार हाथों को साफ करते रहिए। बच्चों, संक्रामक रोग के फैलने का जो माध्यम होता है वो है वायु या दूषित भोजन अथवा जल। यदि हमने दूषित भोजन या जल ले लिया है और उसमें रोगाणु हैं तो हमें रोगग्रस्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त बच्चों, संक्रामक रोग कभी-कभी घाव से, छोटे-छोटे सूक्ष्म कीटाणु के काटने से भी हो जाते हैं। इससे बचने के लिए हमको रोगाणु को शरीर में प्रवेश होने से रोकना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति बीमार है तो उसे उस बीमार व्यक्ति को अलग रखकर उसकी देखभाल करनी चाहिए, उसकी साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, उसे अलग कमरे में रखना चाहिए और ऐसा स्वच्छ वातावरण रहे ताकि उसे खुली हवा मिलती रहे और सूर्य की रोशनी के संपर्क में रोगी रहे। उसके आहार, खाने पीने की देखभाल करनी चाहिए।
बच्चों, संक्रामक रोग से बचने का जो आज संक्रामक रोग कोविड 19 के रूप में देखने को मिला है, इसका भी कोई टीका नहीं आया है। पूरी दुनिया इसके, इस रोग को खत्म करने के लिए या इस पर नियंत्रित करने के लिए टीका खोज रही है। जल्द ही कामयाबी मिलेगी, परंतु तब तक हमको कोविड 19 नामक संक्रामक रोग से बचना चाहिए। बच्चों, यदि कोई संक्रामक रोग शरीर में एक बार हो जाता है तो वह शरीर में प्रतिरक्षा उत्पन्न करता है, यानी संबंधित रोग के लड़ने के लिए शरीर में एंटीबॉडी उत्पन्न हो जाती हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता शरीर में प्राकृतिक रूप से भी होती है और इसे हम अर्जित भी करते हैं। कृत्रिम रूप प्रतिरोधक क्षमता भी उत्पन्न की जाती है। जो विभिन्न प्रकार के टीके हैं संक्रामक रोगों से बचने के लिए, उसकी सारणी बच्चों नीचे दी गई है। जैसे चेचक से बचने के लिए हमें दो से तीन माह तक, जब बच्चा पैदा होता है तो दो से तीन माह के अंदर हमको चेचक का टीका लगवाना चाहिए। इसी तरह टेटनस है, पोलियो है, जो छह माह पर टीके लगाए जाते हैं। टीबी से बचाव के लिए।